कन्नौज के पूर्व ब्लॉक प्रमुख नवाब सिंह यादव के कारनामों को लेकर यूपी से दिल्ली तक की सियासत गरमाई हुई है। पुलिस ने नवाब सिंह को एक दिन पहले 15 साल की लड़की से दुष्कर्म के प्रयास में अरेस्ट किया है। एक तरफ जहां सपा ने नवाब सिंह यादव से पल्ला झाड़ लिया है, वहीं बीजेपी ने सपा पर जोरदार हमला बोला है। दिल्ली में आयोजित प्रैस वार्ता में पार्टी प्रवक्ता sudhanshu trivedi ने मशहूर शायर adam gondvi की शायरी सुनाकर समाजवादी पार्टी और अपराध का नाता बता दिया। मंगलवार को sudhanshu trivedi ने कहा, समाजवादी पार्टी के डीएनए में ही अपराध है। सब जानते हैं कि यूपी में जब जब समाजवादियों की सरकार रही, अपराध सबसे ज्यादा उसी समय हुए हैं। एक पुराने समाजवादी और शायर हुआ करते थे adam gondvi. समाजवादी पार्टी में आए हुए आपराधिक तत्वों के हौसले बुलंद होने पर दुखी होकर लिखा था, काजू भुना है प्लेट में, व्हिस्की गिलास में, उतरा है रामराज विधायक निवास में। पक्के समाजवादी हैं तस्कर हों या डकैत, कितना असर है खादी के उजले लिबास में। एक समाजवादी नेता के दिल का दर्द आज के समाजवादी पार्टी के असली राजनीतिक डीएनए को बताने के लिए काफी है। बीजेपी प्रवक्ता ने कहा, अयोध्या में हम सब ने देखा कि समाजवादी पार्टी के एक नेता मोइद खान पर किस प्रकार एक नाबालिग के साथ बलात्कार का आरोप लगा है। इसके बाद कन्नौज में सपा से ही जुड़े एक नेता के ऊपर लड़की के साथ रेप के प्रयास का गंभीर आरोप लगा है। अपराध के प्रति संवेदनशीलता एक गंभीर विषय है। कन्नौज के इस प्रकरण के ऊपर सपा की एक महिला नेता ने बड़ा असंवेदनशील बयान दिया है। उन्होंने कहा कि लड़की जब 15 साल की थी तो वह किस प्रकार की नौकरी पाने के लिए नेता के पास गई थी। यह समाजवादी पार्टी की असली फितरत है। यह उनकी अपराधियों को संरक्षण देने की सोच को दर्शाता है।
और समाजवादी पार्टी का असली डीएनए, मैं समाजवादी पार्टी के ही बहुत पुराने समाजवादी नेता हुए और शायर हुए adam gondvi, जिनकी की एक बड़ी प्रसिद्ध पंक्ति है, और ये मैं कैविएट लगा के बोल रहा हूं, ये उनके शब्द है, मेरे नहीं है। उन्होंने समाजवादी पार्टी में आए हुए आपराधिक तत्वों के हौसले बुलंद होने पर दुखी होकर लिखा था कि समाजवादी आंदोलन कहां पहुंच गया। उन्होंने ये लिखा था कि काजू भुना है प्लेट में और विस्की गिलास में, उतरा है रामराज्यों विधायक निवास में। और आगे उनकी लाइन है, पक्के समाजवादी हैं तस्कर हो या डकैत। मैं कैविएट लगा के बोल रहा हूं, उनकी लाइन है, मेरी नहीं। पक्के समाजवादी हैं तस्कर हो या डकैत, कितना असर है खादी के उजले लिबास में। तो मुझे लगता है कि ये समाजवादी पार्टी के ही एक समाजवादी नेता के दिल का दर्द आज की समाजवादी पार्टी के असली डीएनए यानी राजनैतिक डीएनए को बताने के लिए पर्याप्त।